अपनी बीवी मायरा के साथ रहा करता था। रुद्रा एक ऑफिस में काम किया करता था और वो बहुत ही कम पैसे कमाया करता था। लेकिन रुद्रा की बीवी मायरा उसे काफ़ी महंगे महंगे चीज़ों का शौक था, उसे काफ़ी सारे महंगे चीज़ चाहिए थे और वो हमेशा रुद्रा से कहा करती थी, सुनो रुद्रा, तुम एक छोटी सी नौकरी करते हो और तुम बहुत ज़्यादा कम पैसे कमाते हो, जिससे मेरा गुजारा नहीं हो पाता। तुम्हें पता है ना, मुझे महंगी चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा शौक है और मुझे सोना खरीदना अच्छा लगता है और मेरे पास अभी तक कोई गाड़ी भी नहीं है, क्योंकि तुम्हारे पास इतने पैसे ही नहीं है कि तुमने मुझे अभी तक कोई गाड़ी नहीं दिलाई है। तभी रुद्रा कहता है, मायरा मेरी बात को सुनो और समझो, हम लोग गरीब हैं और हमें गरीबी में रहना सीखना पड़ेगा। तुम खुद को अमीर समझती हो और तुम मेरे सारे पैसे खर्च कर देती हो। मैं तुमसे कहता हूँ तुम मेरे पैसे खर्च मत करो, वरना हम लोग हमारा घर खर्च कैसे चलाएंगे। तभी मायरा कहती है, मुझे वो सब नहीं पता, कल से तुम ज़्यादा पैसे लेके आओ घर पे, वरना मैं तुम्हें छोड़ के किसी और से शादी कर लूँगी। तभी ये सारी बातें शारकाल सुन लेता है। शारकाल रुद्रा और मायरा का पड़ोसी होता है और शारकाल को मायरा बहुत ज़्यादा पसंद होती है। फिर शारकाल सोचता है, अच्छा तो इस मायरा को पैसा काफ़ी ज़्यादा पसंद है, मेरे पास तो काफ़ी सारे पैसे हैं और मैं इन पैसों की मदद से इस मायरा को अपनी बीवी बनाऊंगा। इतना सोचकर वो रुद्रा के सामने ही मायरा से कहता है, सुनो मायरा, तुम मुझसे शादी कर लो, मेरे पास रुद्रा से बड़ा घर है और मैं तो एक ऑफिस का बॉस हूँ और तुम्हें पता ही होगा मेरे पास काफ़ी सारे पैसे हैं, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तभी मायरा कहती है, हाँ हाँ, मैं इस बेकार रुद्रा।